प्रणाम मेरे प्यारे श्रोतागणों, मैं Kathavachak Ankur आज आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहा हूँ Bado Ke Jeevan Se Shiksha के अंतर्गत कथा Maharashi Dadhichi. महर्षि अथर्वा की पत्नी शांति से दधीचि जी का जन्म हुआ था। छोटेपन से ही दधीचि बड़े शांत, परोपकारी और भगवान के भक्त थे। उन्हें भगवान शंकर का भजन करना और तपस्या में लगे रहना यही अच्छा लगता था। कुछ बड़े होते ही पिता से आज्ञा लेकर वे तपस्या करने चले गए और हिमालय पर्वत के एक पवित्र शिखर पर सैकड़ों वर्षों तक तपस्या करते रहे। त्वष्टा के पुत्र वृत्रासुर ने जब देवताओं को हराकर स्वर्ग पर अधिकार कर लिया और देवताओं को उस असुर के जीतने का कोई उपाय नहीं सूझ पड़ा तो वे भगवान नारायण की शरण में गए। भगवान नारायण ने देवताओं से कहा कि वृत्रासुर को कोई भी साधारण हथियार से नहीं मार सकता। वह पहले जन्म में शेष जी का भक्त था। उसे तो Maharashi Dadhichi की हड्डियों से बने वज्र के द्वारा इंद्र ही मार सकते हैं। Maharashi Dadhichi ने इतनी बड़ी तपस्या की है कि उनकी हड्डियों में अपार शक्ति आ गई है। वे इतने परोपकारी हैं कि मांगने पर अपनी हड्डियां अवश्य दे देंगे। Maharashi Dadhichi जैसे तपस्वी को कोई मार तो नहीं सकता था। देवता जानते थे कि वे क्रोध करें तो किसी को भी भस्म कर सकते हैं, इसलिए सब देवता उनके आश्रम में गए। ऋषि ने देवताओं का सत्कार किया, उनकी पूजा की और पूछा, आप लोग किस लिए यहाँ आए हैं? देवताओं के राजा इंद्र ने कहा, वृत्रासुर ने हमारे घर द्वार छीन लिए हैं। हम लोग बहुत दुखी होकर आपकी शरण में आए हैं। साधु पुरुष अपने पास आए दुखी लोगों का दुख कष्ट उठाकर भी दूर करते हैं। Maharashi Dadhichi बोले, मैं ब्राह्मण हूँ, युद्ध करना मेरा धर्म नहीं है। असुर में मेरा कोई अपराध किया नहीं, इसलिए उसे शाप देने से मुझे पाप लगेगा। इंद्र ने कहा, हम सब तो आपसे प्रार्थना करने आए हैं कि आप अपनी हड्डियां दे दें तो उसे वज्र बनाकर हम वृत्रासुर को जीत लेंगे। प्रार्थना करके इंद्र चुप हो गए, लेकिन Maharashi Dadhichi को बड़ी प्रसन्नता हुई। वे बोले, यह तो बहुत उत्तम बात है। मृत्यु तो एक दिन होनी ही है। किसी का उपकार करने में मृत्यु हो जाए, इससे उत्तम बात और क्या होगी। मैं अभी अपना शरीर छोड़ रहा हूँ, आप लोग मेरी सब हड्डियाँ ले लें। महर्षि ने आसन लगाया, नेत्र बंद किए और योग के द्वारा शरीर छोड़ दिया। जंगल की गायें वहां आ गईं। उन्होंने दधीचि के चेहरे का, देह का सब चमड़ा, मांस आदि चाट लिया। उनकी हड्डियों से विश्वकर्मा ने वज्र बनाया। उसी वज्र से इंद्र ने वृत्रासुर को मारा। दूसरों का उपकार करने के लिए अपनी शरीर की हड्डियां तक देने वाले Maharashi Dadhichi मरकर भी अमर हो गए। जब तक पृथ्वी रहेगी लोग उनका स्मरण करेंगे और आदर से उनके लिए सिर झुकाएंगे। धन्यवाद।